कि बिस्मिल्लाय रह्मानि रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों पिछले लेक्चर में हमने ICS Part 2 की बुक का पहला हिस्सा सी प्रोग्जामिंग लेंगविज को मुखंबर कर लिया था आज के लेक्चर में हम इसी जमरे में हम स्टार्ट करेंगे चैप्टर नंबर 10 को जिसका नाम है डेटाबेसिक्स अगर हम कंप्यूटर की डेफिनेशन को देखें तो आप जानते हैं कि हम कंप्यूटर की डेफिनेशन बश्चमन से पढ़ते हैं कि कंप्यूटर इस एन इलेक्ट्रोनिक डिवाइस एक टेक्स डेटा एज एन इंपूट पॉसेस डेटा एज एन आउटपूट यानि अगर आप कंप्यूटर को जोके उननीसी सजी की सब्सेट बड़ी इजाद है इस पर गौर करें तो यह चार में पार्ट्स पर mins इंपूट पार्ट intentions अगर कंप्यूटर की definition तो यह चो इनंपूट पर आप क्या इनपूट देंगे डेटा को इनपूट देंगे औरगता ऐस है डेंटा इजिंप of raw facts and figures, यानि जो data होता है, ये मजमुवा होता है, raw facts and figures का, और raw facts and figures में, कोई भी character आ सकता है, कोई भी number आ सकता है, कोई भी special symbol हो सकता है, लेकिन, क्योंकि यहां, raw facts and figure की बात हो रही है, तो means ऐसे numbers, ऐसे characters, ऐसे symbols, जिनकी कोई meaning ना हो, जिनको देखकर आप समझ ना सकें कि इसका मतलब क्या है इसका मकसद क्या है मिसाल के तो पर मैंने आपके सामने एक number लिखा है अब अगर आप इसको देखें तो ये सिर्फ एक number है लेकिन आप बता सकते हैं क्या बता सकते हैं कि इस number का meaning क्या है या इसको लिखने का मकस्त क्या है नहीं न तो इसलिए हम इसको data कहेंगे तो कि इस तरहा का number है इस तरहा के numbers का मज़मुआ है जिनको देख कर आपको कोई जानकारी हासिल नहीं होडी so it is called data लेकिन दोस्तो यही data किसी भी organization के लिए बहुत जादा एहमियत का हमिल होता है यह यह कह लें कि किसी भी organization की तरहती और जवाल का सबब उसके data पर ही based करता है दोस्तो data की उसको समझने के लिए आपको एक मिसाल को समझना होगा मिसाल के तरह पर आपको बिजनिस शुरू करने का सोच रहे हैं तो आप बिना सोचे समझे तो बिजनिस शुरू करेंगे नहीं तो आप market search करेंगे कि इस वक्त सबसे ज़्यादा किस किसम का बिजनिस तरकी करदा है और इसके लिए आप मुक्तलिक किसम के businesses के बारे में और ये मालूमात आप किसी एक इनसान से एक परसन से तो एकटा करेंगे नहीं बलकि आप garments के business के लिए मुक्तलिक गार्मेंट की companies से मालूमात हसल करेंगे और साथ के साथ जो लोग इस कारोबार से मुंसलिक होंगे उन लोगों से भी मालूमात एकटा करेंगे और जब तमा मालूमात एकटा हो जाएगी इसके बाद आप तमाम मालूमात को एक जगह राइड डाउन कर लेंगे और उस मालूमात मेंसे जो key points होंगे उनको एक दूसरी जगह लिख लेंगे अब आपके पास important key points मौजूद हैं अब आप उन points की मदद से ये decision लेंगे कि कौन सा कारोबा आपके लिए फायदा मन्द होगा और कौन सा आपके लिए नुकसान का बाइस होगा और दोस्तो इस मिसाल में जो हमने मालूमात का लफ़ इस्तमाल किया है यही दरसल कहलाता है डेटा जिस तरह गार्मेंट के बिजनस के लिए आप तमाम डेटा गार्मेंट से related कर रहा है गोर्ड के बिजनस के लिए गोर्ड से related तो इससे हमें यह पता लगा कि हर और बिजनस का अपना अलग डेटा होता है उस और वो डेटा आपको collect करना पड़ता है एकटा करना पड़ता है मुफतलिफ और जब तमाम डेटा एकटा हो जाता है तो आप उस डेटा पर processing करते है operation perform करते हैं और उस operation के perform करने पर आपको क्या मिलेगा information यहां यहां इस मिसाल में आपने बहुत सारा डेटा कलेक्ट तो कर लिया लेकिन फिर आपने उस डेटा पर तो कि बड़ी तादाद में था उस पर अलग अलग techniques apply करके उसको कुछ खास key points में convert कर लिया तो यह जो अब आपके सामने key points हैं यह कहलाएगी information और यह information आपको कैसे मिली जब आपने डेटा पर processing की उस पर काम किया तो यह जो processing है यह कहलाएगी operation on data और अब जब आपके पास information अप गई है तो आप decision लेंगे कि आपको कौन सा कारोबार करना चाहिए यहां आपने गौर किया तो यह जो आपकी data की collection है फिर data पर operation है फिर उस data को information में तद्दील करना है यह organizations क्यों करती है ताके वो decisions बेसे के अपनी company की growth के लिए तो दोस्तों इसलिए किसी भी organization के लिए सबसे important है data organization उस data पर processing करती है और processing भी दो तरह की होती है manual processing जो के आपकी organization खुद से करती है और दूसरी है software processing जो के computer के जरीए perform की जाती है और आधकल हर organization अपनी processing को pass करने के लिए speed up करने के लिए software processing की तरफ ही जा रही है और इस processing के जरीए data पर मुक्तरिफ operations परफॉर्म किया जाते है और data को information में तबदील किया जाता है और इस information की गुना पर organizations decision लेंगी कि हमें अपनी organization को चलाना किस तरीके से तो यहां information क्या है the manipulated and processed meaningful data is called information यानि जब आप data पर कोई भी operation परफॉर्म कर दें और उस operation के नतीजे में वो जो meaningless data था वो meaningful हो जाए तो ऐसे data को information कहा जाता है दोस्तो अक्सर लोग इस बात में confused होते हैं कि data और information में क्या फर्क है तो आप इसी number को देखें और मुझे बताएं कि यह data है या information दोस्तो जी हाँ यह data है क्योंकि इसको देखकर आपको कुछ भी समझ नहीं आ रहा आप कुछ भी आपको हासल नहीं हो रहा और आपको यह पता लग रहा है कि यह कुछ numbers का मजमुवा हैं लेकिन दोस्तो अगर मैं इसी data के दर्मियान यह slashes लगा दूँ तो अब यह कुछ numbers कहलाएंगे एक date और आपको पता चल गया है कि यह कोई मामूरी number नहीं है यह तो एक date है विच मीन्स के अब इन slashes के लगाने के बाद यह एक information बन गई है और यह जो हमने slashes लगाए है इस data को information में तब्धीर करने के लिए यह कहलाएंगे operations on the data यहीं दोस्तो इससे हमें यह पता लगा कि meaningless raw facts and figure कहलाते है data और meaningful data कहलाता है information यह जो information है यह data से ही हमें हासिल होगी लेकिन कब जब हम उस data को process करेंगे इसलिए दोस्तों we can say कि every system takes data as an input perform processing on that data and convert it into the meaningful information यानि कोई भी system कोई भी software data को input लेता है उस data पर operation perform करता है processing करता है और उस operations के नतीजे में data को information में तब्धीर कर देता है अब दोस्तों आईए जानते हैं कि एक data पर हम कौन कौन से operations को perform कर सकते हैं तो दोस्तों यह आपके सामने एक data है अगर आप इस पर गोर करें तो यहां पर आपको कुछ name नजर आ रहे हैं कुछ numbers नजर आ रहे हैं यह numbers में alphabets और numbers से मिलकर कुछ word बन रहे हैं और यहाँ no लिखा हुआ है yes लिखा हुआ है यानि यह क्या है दोस्तों यह एक data है क्योंकि आप इसको understand नहीं कर पा रहे हैं अब अगर मैं इस data पर कुछ operations perform कर दूं तो यह आप कहलाएगी एक information जानी student की एक mark sheet आपको नजर आ रहे हैं जो किसी data से मिलकर बनी है तो अब यह जो mark sheet है य क्या है दोस्तों यह information जो के बनी है इस data से मिलकर और हम इसको information क्यों कह रहे हैं क्योंकि आप इसको understand भी कर पा रहे हैं कि यह तमाम है नेम्स यह रोल नंबर्स यह इनके math physics और chemistry के numbers इसके बाद हमने इन तमाम नंबर्स पर कैलकुलेशन इस ब्लॉक्स के अंदर डाला उसके बाद इनके अंदर कुछ कैलकुलेशन करी इनको headings दी तो यह आपको एक information की शकल में एक mark sheet नजर आ रहे हैं तो आए जानते हैं किस पर हमने क्या-क्या operation परफॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फ इनको नाम दे दिया इनको एक heading में classify कर दिया कि यह है roll numbers इसके बाद यह तमाम है mask यह हैं तमाम names और यह हमने बता दिया कि यह pass और fail के लिए हमने yes और no के लिए एक heading डाल दी pass यानि हमने इन तमाम data को अलग अलग groups में डाल दिया जिसकी वज़ा से इसको classify करना असान होगे तो यह operation कहलाएगा classification इसके अंदर हम data को अलग अलग groups के अंदर classify कर देते हैं कि यह तमाम numbers किस group में आएंगे इस तरीके से यह तुके names नजर आ रहे हैं तो यह name के group में आ जाएंगे तो इस तरीके से हम data को classify कर सकते हैं classification के operation के इसके बाद है sorting दोस्तों यहां आप over करें तो हमने M01 को पहले लिखा है तो हमने M02 को लिखा है उसके बाद M03 को लिखा है हमने दरसल इस data पर sorting अपलाई किया है हमने इसको number wise sort कर दिया है यह अमल दरसल कहलाता है sorting के बाद है calculation दोस्तों यहां आप गौर करें तो data में GPA नहीं लिखी लेकिन mark sheet में यह GPA का आपको एक heading नज इस पूरे data की मदद से इसको summarize किया कि जो यह इस student है यह पास है यह फिर तो दोस्तों summarize के अंदर क्या होता है कि आप एक बहुत बड़े data को एक consistent way में बहुत छोटा कर देते हैं और यह छोटा करना दरसल कहलाता है summarizing यह देखिए masses of data is reduces to more concise and usable form यानि आप अपने data को जो के बहुत सी बड़ी ताजाद में होता है उसको आप उसके उपर summarizing का option perform करक इसको एक meaningful information के अंदर तब्दील कर देते हैं इसके बाद दोस्तों अब जब आपके पास output आ गया है mark sheet के शकल में तो आपकी organization इस output पर दो काम कर देगी पहले तो इसकी एक copy अपने पास store कर लेगी और फिर आगे इसको transfer कर देगी और चाहे तो इसमें मत्रीर processing भी कर सकते है जब आपको information धिल जाती है तो आप उस information को दो तरह से manage करते हैं first you have to store the information ताके आपके पास record मौदूद हो आप उसको future के अंदर use कर सकें second if you want to transfer this information उसमें अगर आपको मजीद processing करनी है information को transfer करने के बाद तो आप वो भी कर सकते हैं और ये अमल कहलाता है reproduction जिसके अंदर आप अपनी information पर मजीद processing करके उसको और ज्यादा informative बना सकते हैं तो dear friends यहाँ पर हमारे lecture का इफ्ताम हुआ जिसमें हमने सीखा कि data क्या होता है information क्या होती है और data पर आप operations कौन कौन से perform करवा सकते हैं अगले lecture में हम स्टार्ट करेंगे एक नए topic जिसका नाम है file, file types तक के लिए Allah Hafiz